हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे ऐसी रेसिपीज़ जिनका कोर इंग्रेडिएंट एक ही है। यह ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हर जगह आसानी से पाया जाता है और इसमें बहुत सारे न्यूट्रिशंस होते हैं। इसमें carbohydrate, protein होता है और फैट बिल्कुल नहीं होता है। इंग्रेडिएंट है कच्चा केला या इसे Raw Banana भी कहते हैं। Raw Banana से यहाँ पर मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई हैं। आप यह सारी रेसिपीज़ ज़रूर देखें। इसके लिए प्लीज़ आप पूरा वीडियो देखें। और जो सबसे पहली रेसिपी Raw Banana से बनाई है वह है patties, जिसमें मैंने साबूदाना और Raw Banana दोनों का यूज़ किया है। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को बनाने का मेथड क्या है। इसके लिए साबूदाना जो पहले से भिगोया हुआ है, कच्चे केले उबाल के रखे हुए हैं, कटी हुई प्याज, नमक, गरम मसाला, अमचूर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, मैदा और ऑयल तलने के लिए। सबसे पहले बनानास को अच्छे से मैश कर लेंगे। जब ये मैश हो जाएँगे, इसमें भीगा हुआ साबूदाना निचोड़ कर डाल देंगे। अब इसमें सब मसाले मिक्स करेंगे। कटी हुई प्याज, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, अमचूर पाउडर और दो चम्मच मैदा। मैदा मैंने बाइंडिंग करने के लिए लिया है। अब इन सबको मिक्स करके हम इसकी patties बनाएँगे। इसमें आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसकी छोटी-छोटी patties बना लेंगे। इस तरह से जब सारी patties तैयार हो जाएँगी, उसको गरम तेल में तल लेंगे। स्लो आंच पर तलेंगे और जब तक ये ब्राउन कलर की नहीं हो जाती तब तक इनको पलट-पलट कर तलते रहेंगे।
हम कच्चे केले से फलाहारी patties भी बना सकते हैं। फलाहारी patties के लिए आप उसमें साबूदाना, कच्चा केला, फलाहारी नमक, हरी मिर्च, हरा धनिया और काली मिर्च पाउडर डालकर इसी मेथड से बना सकते हैं। इन सबको मिक्स कर देंगे, फिर patties बनाकर तल लेंगे। फलाहारी patties भी खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। ये हमारी patties रेडी हो चुकी हैं, कलर एकदम ब्राउन आ चुका है। अब इसको ऑयल में से निकाल लेंगे। इसी तरह से बाकी की सभी patties भी तैयार कर लेंगे और इसको हरे धनिए की चटनी या सॉस के साथ प्रेजेंट कर सकते हैं। फलाहारी patties भी आप हरे धनिए की चटनी के साथ प्रेजेंट कर सकते हैं।
अब हम बनाएँगे अपनी अगली रेसिपी।
फ्रेंड्स, केले के chips तो हम बहुत खाते हैं और हमने बहुत बार मार्केट से भी लाते हैं, लेकिन जो मैं आज मेथड बताने वाली हूँ, यह मेथड एकदम परफेक्ट मेथड है केले के chips बनाने से। इसके लिए आपके केले के chips एकदम क्रिस्पी बनेंगे, देखिए, और टेस्टी भी बनेंगे। इनको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं कुछ दिन के लिए और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। इसको बनाने के लिए यहाँ पर कच्चा केला लिया है, उसको अच्छे से छील लेंगे, उसका छिलका निकाल देंगे। इस तरह से केले का छिलका निकाल लेंगे। अब एक बाउल में पानी लेंगे, उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर डालने से chips का कलर अच्छा आता है और नमक डालेंगे। इन दोनों को डालकर पानी में मिक्स कर देंगे। इधर इसी बॉल के ऊपर मैंने chips की मशीन रख ली है और उसमें धीरे-धीरे केले के chips कट कर रही हूँ। डायरेक्ट पानी में डालने से ये आपस में चिपकेंगे नहीं। ये देखिए, एकदम परफेक्ट chips निकल रहे हैं। अब ये chips कट कर तैयार हो गए हैं। अब इनको कुछ देर के लिए, मिनिमम फाइव मिनट्स के लिए पानी में ऐसे ही भीगे रहने देंगे, जिससे नमक और हल्दी इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा। अब ये पाँच मिनट के बाद इसको एक कॉटन के क्लॉथ पर पानी से निचोड़ कर निकाल लेंगे। ये बहुत आराम से करना है हमें, नहीं तो chips टूट जाएगा।
कॉटन के कपड़े पे अच्छे से फैला देंगे जिससे इसका सारा पानी सूख जाएगा। देखिए chips का कलर येलो हो गया है। इसने हल्दी और नमक दोनों को एब्जॉर्ब कर लिया है। इधर ऑयल गरम करने पहले ही रख दिया था मैंने। अब एकदम स्लो गैस पर इन chips को तलने के लिए डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके chips डालते रहेंगे और इनको पलट पलट कर स्लो गैस पर सेकते रहेंगे। जब chips में सिकते हुए क्रिस्पी आवाज़ आएगी तब और कलर भी ब्राउन, गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब हमारा chips सिक चुका है। इसी तरह से बाकी के chips भी तल लेंगे। और ये chips रेडी है। देखिए ये कितना क्रिस्पी बना है और एकदम परफेक्ट है। अब इसको आप कई दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन जब आपको सर्व करना हो तब ऊपर से थोड़ा चाट मसाला और नमक चाहे तो नमक भी डाल लें। वैसे हमने नमक पहले डाला हुआ था, डालकर सर्व करें। ये बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आते हैं। केले के chips रेडी हैं।
अब हम बनाएँगे अपनी अगली रेसिपी।
ये कच्चे केले का halwa दूसरी रेसिपी है जो खाने में टेस्टी होता है और हेल्दी भी रहेगा। इसको आप व्रत में भी यूज़ कर सकते हैं और इसको बहुत ही आसान स्टेप से बनाया जाता है। चलिए देखते हैं कि इसको किस तरह बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले रॉ बनानास को उबाल कर रख लेंगे। अब इनको छीलकर बारीक बारीक पीस कर लीजिए या अच्छे से मैश कर लीजिए। मैंने यहाँ पे इनको बारीक बारीक पीस कर लिया है। अब एक पैन में देसी घी लेकर दो चम्मच डाल देंगे। जब घी मेल्ट हो जाएगा उसमें Raw Banana के पीसेस डाल देंगे। अब इसको घी के साथ कुछ देर के लिए फ्राई करेंगे। उससे जो घी और बनानास का जो भुनने से स्मेल आएगा, वो इस हलवे को बहुत अच्छा टेस्ट देगा। जब banana गर्म होने लगेगा, इसको स्पून की हेल्प से मैश करते रहेंगे। अगर आपने पहले से मैश किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। इसमें आप एक चम्मच शुगर डाल देंगे। यहाँ पर शुगर इसलिए कम डाला है मैंने क्योंकि मैं यहाँ पर कंडेंस मिल्क का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप कंडेंस मिल्क का यूज़ नहीं करना चाहते तो घर पर जो दूध की मलाई होती है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके हिसाब से आपको शुगर का मात्रा बढ़ाना पड़ेगा। अब इसमें मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया है, जिससे केला अच्छे से मैश हो जाएगा और शक्कर के साथ अच्छे से मिल जाएगा। तो इसमें दूध थोड़ा सा ज़रूर डालिए। अब दूध डालकर इन सबको मिक्स कर देंगे। अब ये दूध बिल्कुल एब्जॉर्ब हो चुका है और ये पेस्ट के रूप में हो गया है। इसको भूनते रहेंगे। इसमें अब कंडेंस मिल्क दो चम्मच। जो दूध की मलाई है वो भी आपको लास्ट में डालनी है। जब मैंने कंडेंस मिल्क डाला है तभी आप दूध की मलाई डालें अगर आप उसका यूज़ कर रहे हैं तो। अब इसको डालकर मिक्स कर लिया। यह बहुत जल्दी बनने वाला halwa है और उपवास में खाने वाले हलवे में बहुत ही अच्छे से यूज़ हो सकता है। अब इसमें ऊपर से थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। और मिला लेंगे। ये हमारा halwa रेडी हो गया है। अब इसको ड्राई फ्रूट डालकर प्रेजेंट कर देंगे और कच्चे केले का halwa एकदम रेडी है। फ्रेंड्स, आने वाले टाइम में मैं कच्चे केले से बनने वाली और भी रेसिपी शेयर करूँगी। प्लीज़ अब कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय ज़रूर दें और लाइक बटन प्रेस करना ना भूलें।
अब हम बनाएँगे अपनी अगली रेसिपी।
कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन प्रेस कीजिए। इससे जब भी मैं कोई नई रेसिपी शेयर करूँ तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आज मैं french fries की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, लेकिन इस french fries में थोड़ा सा एक ट्विस्ट है। इसको मैंने पोटैटो से नहीं बनाया है, इसको मैंने Raw Banana से बनाया है, यानी कच्चे केले से बनाया है। ये खाने में उतने ही टेस्टी होते हैं। तो चलिए देखते हैं कि Raw Banana से french fries किस तरह बनाए जाते हैं।
इसके लिए पाँच कच्चे केले लिए हैं। अब उनका ऊपर का छिलका चाकू से निकाल देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। छिलकों को अच्छे से निकालना है। इसी तरह दूसरे banana से भी छिलका निकाल लेंगे और इनको पानी भरे बर्तन में डालते जाएँगे। मैंने सारे बनानास छील लिए हैं। अब उसको कट करने का देखते हैं। इसको कट करने के लिए इसको तीन हिस्सों में स्लाइस कर लेंगे। अब उसको french fries के आकार में काट लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं काटना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। इस तरह मैंने सारे बनानास को कट कर लिया है और पानी में डाल के रखा है। अब इसको हम एक साफ कॉटन के कपड़े पर निकाल लेंगे, जिससे इसका सारा पानी सोख हो जाएगा। इसका अच्छे से पानी निकाल देना है। अब इनको एक बर्तन में डालकर इसमें एक चम्मच मैदा और एक चम्मच अरारोट मिक्स कर देंगे। इन दोनों को डालकर इसमें मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से कोट हो जाना चाहिए। अब ये कोट हो चुका है। इसको एकदम गरम तेल में फ्राई करेंगे। यह तेल पहले से गरम किया रखा हुआ है। अब इसको गरम तेल में डाल देंगे धीरे से। अभी हम इसको कम फ्राई करेंगे, फिर दूसरे स्टेप में हम इसे दोबारा फ्राई करेंगे। यह प्रोसेस करने से french fries ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। अभी इसको पूरी तरह से नहीं पकाना है। लगभग सेवेंटी परसेंट मैंने इसको फ्राई किया है। अब इसको एक अलग बर्तन में निकाल लिया है।
इसी तरह बाकी कट किए हुए banana भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। जब सब फ्राई हो जाए, उसके बाद रूम टेम्परेचर पर कूल करने के लिए रख देंगे। अब ये कूल हो चुके हैं, इसके बाद इसको फ्रीज़र में 10 मिनट के लिए डाल देंगे। फ्रीज़र से निकालने के बाद हम इसको सेकंड टाइम डीप फ्राई करेंगे। इसको एक बार फिर गर्म तेल में, तेल अभी भी गर्म होना चाहिए एकदम, और दोबारा से फ्राई करेंगे। अब ये हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई करेंगे। गैस को हमें मीडियम पर ही रखना है। इसका कलर गोल्डन ब्राउन आ चुका है और तलने में भी आवाज आने लगी है, जिससे पता चलता है कि ये क्रिस्पी हो चुके हैं। अब ये french fries एकदम रेडी हैं। इसको कढ़ाई में से निकाल लेंगे। जब ये सब डीप फ्राई हो चुके हैं, इसमें हल्का सा सॉल्ट, चिली फ्लेक्स और आप चाहें तो थोड़ा सा काली मिर्च भी डाल सकते हैं, उससे थोड़ा टेस्ट और इम्प्रूव हो जाता है। अब इन सबको डालकर इसको मिक्स कर देंगे मसाले को। यह मसाला अच्छे से कोट हो गया है। अब इसको सॉस के साथ सर्व करेंगे और ये हमारे Raw Banana french fries एकदम रेडी हैं, जो बच्चों को भी बहुत टेस्टी लगेंगे और बाकी सबको भी बहुत पसंद आएंगे। ये क्रिस्पी और क्रंची french fries खाने के लिए एकदम रेडी हैं। फ्रेंड्स, आने वाले टाइम में मैं कच्चे केले से बनने वाली और भी रेसिपीज शेयर करूंगी। प्लीज़ अब कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय ज़रूर दें और लाइक बटन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.